नमस्कार, आपके साथ मैं हूं साक्षी जोशी और ये चौदह शर्तें हैं जो Aryan Khan को फुलफिल करनी होंगी और उसी की उन्हीं शर्तों पर उनको वो बेल मिली है। पहली शर्त यह है कि एक लाख का बॉन्ड उनको श्योरिटी के नाम पर भरना होगा। इसी तरह की और एक्टिविटीज में वो इंडल्ज नहीं हो सकते हैं। He should not try to establish communication with co accused और किसी भी को अक्यूज के साथ उनके दोबारा संपर्क बनाने की कोशिश नहीं कर सकते हैं। चौथी शर्त यह है कि उनको एनसीबी मुंबई का जो दफ्तर है वो हर शुक्रवार को सुबह 11 से दोपहर दो बजे के बीच में जाना होगा, अपनी प्रेजेंस वहां पर दर्ज करानी होगी। पांचवी शर्त यह है कि वो हर उस डेट पर कोर्ट की प्रोसीडिंग को अटेंड करेंगे जब भी होगी। छठी जो शर्त है वो ये है कि वो इन्वेस्टिगेशन जब भी कही जाएगी एनसीबी द्वारा ज्वाइन करने के लिए तो उनको वहां पहुंचना होगा। सातवीं शर्त है कि एक बार जब ट्रायल शुरू हो जाएगा तो वो किसी भी तरह से ट्रायल को डिले करने की कोशिश नहीं कर सकते हैं। आठवीं शर्त ये होगी कि Aryan Khan जो हैं वो इनमें से कोई भी टर्म्स को वायलेट ना करें। एनसीबी एंटाइटल्ड है to straight away apply to the special जज और court for for cancellation of bail. अगर ऐसा कुछ भी हुआ तो उनकी कैंसिलेशन ऑफ बेल के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा he should not take any action which is prejudicial to the proceedings before the honorable special court established under the NDPS Act. शर्त यह भी है कि Aryan Khan जो है वो पर्सनली किसी भी विटनेस के साथ मिलना जुलना नहीं कर सकते, उनके साथ संपर्क बनाने की कोशिश नहीं कर सकते और एविडेंस का टैंपरिंग नहीं कर सकते। उनको अपना पासपोर्ट सरेंडर करना होगा before the special court immediately. Aryan Khan जो है वो he shall not make any statement to the media, media से बात नहीं कर सकते इस केस के बारे में बिल्कुल भी, चाहे वो प्रिंट हो, इलेक्ट्रॉनिक हो या सोशल मीडिया हो। आ, देश नहीं छोड़ सकते without prior permission from the special जज for NDPS at Greater Mumbai. आखिरी शर्त यह है कि अगर Aryan Khan ग्रेटर मुंबई से बाहर जाना चाहते हैं तो उनको इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को इन्फॉर्म करना होगा और एक पूरी आइटनरी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को देनी होगी कि वो कहां कहां जाएंगे, कब कब जाएंगे, वापस कब आएंगे। ये सारी की सारी बातचीत, ये सारी की सारी बातें उनको बतानी पड़ेंगी। तो Aryan Khan ही नहीं, उनके साथ और जितने भी अक्यूज हैं उन सब के लिए ये सारी शर्तें देकर ही कोर्ट ने उन्हें बेल दी है। आपने देखा ही था कि बेल तो दे दी थी, ग्रांट कर दी गई थी, लेकिन उन्होंने कहा था, बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा था कि हम क्या क्या इसमें शर्तें होंगी वो सारी बातें आज के दिन रखेंगे, यानी एक दिन बाद। तो अब बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से वो सारी शर्तें सामने आ गई जिनका पालन अब Aryan Khan को करना होगा। और अगर ये सारी बातों का पालन उन्होंने नहीं किया तो फिर उन्होंने इतनी पावर्स दी हैं कि एनसीबी कभी भी फिर उनके खिलाफ बेल रिजेक्ट करने का और बेल खत्म करने का एक पिटिशन दायर कर सकती है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लोगों को कहिए सब्सक्राइब करने के लिए। Sakshi Joshi on YouTube and Facebook.